दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल Civil Site Visit में। तो गाइस आज का टॉपिक आपके लिए है कि एक बैग Cement में कितना sand लगेगा, कितना एडमिक्सचर लगेगा, कितना कपची लगेगा, aggregate लगेगा, बालू लगेगा, क्या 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 कितने बैग में कितना चीज़ें लगती हैं, वो कैसे निकालते हैं। क्योंकि जब भी आपकी बीटेक होगी, जहाँ आपका कोई घर पे काम चल रहा होगा या रिलेटिव के घर काम चल रहा होगा, तो आपसे पूछा जा सकता है कि सिविल इंजीनियर हो, पूछा क्या जा सकता है, आपके काम भी आएगी ये चीज़। क्योंकि साइट पे जाओगे हर जगह आरएमसी नहीं बनेगी, जहाँ माल ज़्यादा नहीं बनेगा, तो एक बैग का माल भी बनता है, दो बैग का माल भी बनता है। तो इससे कैसे आप निपट निपटा सकते हो, मतलब एम ट्वेंटी का माल बनाना है, एम थर्टी का माल बनाना है, एम ट्वेंटी फाइव का माल बनाना है, तो एक बोरी में कितना sand डलेगा, कितना aggregate डलेगा, वो कैसे निकालते हैं, कैसे आप निकाल सकते हो, कैसे, वो मैं आज आपको बताऊंगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, आपको मतलब ऐसे नेट पे मिल जाएगा, लेकिन आपको मिलेगा क्यूबिक के हिसाब से कि एक क्यूबिक में आठ बैग बैग हो गई, इतना एम क्यूब या इतना किलो Cement या sand जाएगी, वो सब आपको दिया जाएगा। लेकिन मैं आपको प्रॉपर एक अलग तरीके से बताऊंगा कि एम ट्वेंटी फाइव में कितना लगेगा, एम थर्टी में कितना लगेगा और एम ट्वेंटी में, क्योंकि मेनली हमारे यही ग्रेड यूज़ होते हैं, कॉलम हो गया, बीम हो गया या स्लैब में। तो सामने आप देख रहे हो हमारा एम थर्टी का Concrete माल बना हुआ है, तो इसी की एग्जांपल मैं लेके आपको बताता हूँ। तो मैं थियोरेटिकल पार्ट अपना स्टार्ट करता हूँ कि एम ट्वेंटी फाइव में कितना चाहिए हमें।
तो सबसे पहले मैं बताऊंगा एम ट्वेंटी फाइव का कि एम ट्वेंटी फाइव में, उसके बाद मैं थंब रूल भी बताता हूं कैसे आप निकाल सकते हो। देखो एम ट्वेंटी फाइव जो हमारा ग्रेड होता है वो एक रेशो एक बाय दो का होता है, मतलब Cement, sand और aggregate. Cement को तो Cement ही बोलते हैं हर जगह, sand को बालू भी बोला जाता है, रेती बोला जाता है, sand बोला जाता है, डस्ट भी बोलते हैं ये जगह, लेकिन डस्ट चीज दूसरी है, लेकिन नाम दे देते हैं sand को डस्ट का। aggregate, मेटल, कपची, पत्थर, स्टोन, ये चीजें बोली जाती हैं। तो Cement जो अगर एम ट्वेंटी फाइव का माल है हमारा, मेनली हम कॉलम में या स्लैब में यूज यही करते हैं, बीम हो गया एम ट्वेंटी फाइव का। अगर आपको कहे कि आपको एक बैग Cement का, एक बैग का माल बनाना है, तो उसका मतलब हुआ एक बैग Cement डालोगे आप, sand डालोगे एक सौ चार केजी उसमें, और दस एम एम की कपची डालोगे, aggregate डालोगे सत्तावन केजी, बीस एम एम की कपची डालोगे आप पचासी केजी, और एडमिक्सचर कितना डालोगे दो सौ पचास एम एम। ये कहीं कहीं डाला जाता है, लेकिन मेनली आपकी ये चीजें आती है। तो इससे आपका Concrete का माल रेडी हो जाता है। अगर थंब रूल की बात करें, जो हमारा पान आता है, मतलब तगारी बोलते हैं उसको या कठोला बोलते हैं, तो उसमें अगर आपको तोल के डालना, एक बैग Cement डाल दिया आपने मिक्सचर में, अगर sand डालनी है किससे तोलोगे, वो तगारी से भी, ऐसे जो ऑयल का बकेट आता है उससे नाप सकते हैं, लेकिन sand तगारी से नापोगे अगर आप, जो आपने देखा होगा साइड पे यूज की जाती है अपनी शीट्स की बनी होती है जो, तो वो अगर पांच तगारी डालोगे तो आपका लमसम एक तगारी में बीस केजी आता है। कितना क्या आता है, sand आपकी एक तगारी में बीस केजी आती है। एक थंब रूल है, तगारी पे डिपेंड करता है कैसी कैसी यूज कर रहे हैं। दस एम एम की कपची अगर एक तगारी में उन्नीस केजी आती है, बाकी जो बीस एम एम की कपची एक में एक तगारी में इक्कीस पॉइंट पांच केजी आती है। तो इससे भी आप थंब रूल के हिसाब से डाल सकते हो। बाकी आप वेट कर ही सकते हो, एक बार आपने वेट कर लिया डाल के, बाकी कंटिन्यूसली उस उस आपका जो भी यूज कर रहे हो डालने के लिए उसको चला सकते हो कि आपको पता है इसमें हमने sand डाली थी, तोला था हमारा इक्कीस केजी आया था, जब आप उसको, उसको फुल करोगे तो वो इक्कीस केजी रहेगा, वैसे वैसे आप चल सकते हो। तो एम ट्वेंटी फाइव का हो गया। अब भी आती है बात एम थर्टी फाइव का, उसका रहता है Cement एक, sand और aggregate. One point point seven five हमारी sand जाती है, वन पॉइंट फाइव aggregate जाता है। एक Cement का माल बनाना है, एक बोरी का माल, तो एक बैग Cement डालेंगे, sand नाइन्टी वन के जी डालेंगे, दस एम एम की कपची हम डालेंगे फिफ्टी वन के जी, बीस एम एम की कपची डालेंगे हम फिफ्टी सिक्स के जी और एडमिक्सचर डालेंगे दो सौ पचास एम एम। ये डिपेंड होता है, आप डालो नहीं डालो, ये डालते हैं हम वर्केबिलिटी के लिए हो गया या उसकी सेटिंग टाइम ज़्यादा कम करने के लिए, जो भी आपको एडमिक्सचर जैसा भी उसमें चाहिए होता है। बाकी बात करते हैं एम ट्वेंटी की, जो हम स्लैब में मिनिमम ग्रेड आपको हमको यूज करना चाहिए। हम घरों में मेनली मैंने देखा है एम ट्वेंटी ही यूज करते हैं, कॉलम हो गया, बीम हो गया, तो उसको बनाने के लिए उसकी Cement रहती है सी, sand और aggregate. तो Cement एक बोरी के एक बोरी का माल बनाना है अगर, एक बैग डालेंगे हम एम ट्वेंटी का ग्रेड होगा। Sand एक सौ सतारह के जी आती है, दस एम एम की कपची बासठ के जी, बीस एम एम की कपची नाइन्टी फोर के जी, एडमिक्सचर दो सौ पचास सेम रहता है सब में। और देखो ये चीज जो थी ये मैंने बताई एक एक बैग की। अगर आपको टोटल एम ट्वेंटी फाइव का डिजाइन करना है खुद से, तो इस पे मेरी दो वीडियो है, प्लेलिस्ट में जाओ आपको मिल जाएगी। खुद से आप निकाल सकते हो कि एक क्यूबिक आपको माल बनाना है, उसमें टोटल कितना, एक एक क्यूबिक बोलो, एक क्यूबिक फीट बोलो, एक ब्रास में, किसी में भी मैंने सब में बताया होगा कि अगर आपको एक क्यूबिक का माल बनाना है उसमें कितने Cement Bag लगेंगे, sand कितनी लगेगी, वो सब है। आज का वीडियो हमारा था कि एक बोरी का माल में कितनी कितनी चीजें चाहिए होती है, क्योंकि ये इंटरव्यू में भी पूछे जा सकते हैं। कॉन्ट्रैक्टर लाइन में कोई भी छोटे मोटे ठेकेदार के आप इंटरव्यू दोगे तो वहां बैग के हिसाब से ही माल बनता है, तो वो आपको पूछ सकता है। तो गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो जरूर लाइक करना और शेयर जरूर करना। Thank you.